नमस्कार जय हिंद जय भारत मैं फातिमा निखत बीडिया स्थियूज में आपका स्वागत करती हूँ आईए देखते हैं आज के समाचार आज की तारिक में रेमडस्वीर इंजिक्शन के बारें में चल रहा है बलैक भी हो रही है शॉटेज भी हो गयी है पर आज तक के साइंस के किसी भी स्टडी के अंदर रेमडस्वीर से जान बसते नहीं देखा गया पिर यह क्यों भी कर रही है और क्यों प्रूब हुई है क्योंकि हमारे पास स्टार्टिंग में इसके लाबा जाधा कोई दवाई नी थी अगर आप डेटा में जाईए तो सच्छा यह है कि दुनिया में आज तक सिर्फ दो दवाईयां बनी हैं जो कोर्णा में लोगों की जान बचाती हैं जिसमें सबसे पहली दवाई का नाम है स्टिरोइड का इंजेक्शन जिसकी स्टड़ी यूके में हुई थी इसको कहते डेक्सा मीते सोट यह ना तो ब्लैक हुआ ना लोग इसके पीछे भागे क्यों नहीं भागे क्योंकि अगर आप इसकी मर्पी देखिए यह 10 रुपे हैं डेक्सा मीते सोन के उपर यूके ने स वाड बोल रहा हूं रेमडेस्वीर से जाधा अफेक्टिव यह इंजेक्शन है पर यह सब मेडिकल गाइडेंस के अंडर ही दिया जाता है इसलिए रेमडेस्वीर के पीछे भागना छोड़िये जो अवेलेबल है जिससे हम अपने लोगों की जान बचा सकते हैं जो हमारे प कोई यूज नहीं कर रहा है इसके अलावा सो में 17 लोगों को सीरियस कोवीड इंफेक्शन में कलॉट्स बनने का खत्रा रहता है इसलिए उनको ब्लड फिनर का इंजेक्शन एक क्लेक्सेन या जो लोग घर चले जाते हैं डॉक्टर्स उनको ब्लड फिनर की टैबलेट दे ये ब्लड फिनर की टैबलेट 20 से 21 दिन तक दी जाती हैं और ये दवाईयां भी अंडर मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन ही दी जाती हैं जो लोग की ऑक्सिजन 93 से कम है वो ही लोगों को इतने सब दवाईयों की जरूरत है जो लोग नॉर्मल है वो लोग नॉर्मल खाना या स सिम्टमाटिक ट्रीक्मेंट से ही ठीक हो जा रहे हैं स्टिरोइड की जरूरत सिर्फ सेकिंड वीक में पढ़ रही है एक और चीज याद रखिए कि कोरोना की उमर सिर्फ 14 दिन ही है अगर आप 14 दिन जी गए तो आप कोरोना से जीत गए आमोमन आदमी की उमर 50-50 साल होती ह कोई वीजन नहीं है कि हम कोरोना से हाथ जाएं अगर हम हाथ जोड़ लें एक दूसरे की मदद करें चीजें ब्लैक ना हो दे दें और जो अवेलेबल संसादर हैं आज हमारे पात उसको यूज करें तो हम सब जादा से जादा लोगों की जान बचा पाएं मैं संजीव कुम खुशगवार हो और हर खुशगवार सु का अन्जाम बखे हो इन्ही दूआउं के साथ मुझे और मेरी टीम को दीजिये इजाज़त देखते रहें बीटीएस नियूज लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें जैहिन